Hello everybody, welcome back to my channel. मैं Niraj. बेटा ये क्वेश्चंस जो मैं आपसे शेयर करा रही हूँ वो मैं ट्वेल्थ क्लास के सारे क्वेश्चंस कराने वाली हूँ। तो आप RUHS से हो या फिर आप और भी नर्सिंग कोर्सेज होते हैं उनमें अगर ट्वेल्थ का ही सिलेबस आ रहा है, RUHS में सिर्फ ट्वेल्थ का सिलेबस आ रहा है, तो इससे रिलेटेड मैं सारे ही आपके जो बायो के क्वेश्चंस हैं ट्वेल्थ के, उसके हिसाब से मैं आपको क्वेश्चन सारे करा रही हूँ, ठीक है। तो आप देख लें बायो के हैं ये, और सारे क्वेश्चंस जितने भी चैप्टर्स हैं आपके ट्वेल्थ में मैं सारे कराने वाली हूँ, आप चिंता ना करें। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है आपका चैप्टर है आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट। तो मैंने चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चंस करा रही हूँ, उसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे अराउंड, ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे। और RUHS का आपका, आपको पता है राजस्थान का एग्जाम होने वाला है, तो ट्वेल्थ का ही सिलेबस आता है, तो उससे इस पर बेस्ड है ये। तो पहला क्वेश्चन है आपका, देख लीजिए, the process of fusion of one male gamete with egg and another one with polar nuclei involve. तो कह रहे हैं कि वो प्रोसेस का बताना है आपको, उस प्रोसेस का नाम बताना है जिसपे फ्यूजन होता है वन मेल गैमीट का with egg and another one with polar nuclei. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा बताइए। इसका आंसर आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, both A and B. Syngamy बोलते हैं इसको और ट्रिपल फ्यूजन भी बोलते हैं इसको, ठीक है। अगर आप थोड़ा ब्रीफ में इसको जानना चाहते हो तो जान सकते हो। In double fertilization syngamy and triple fusion occur. Double fertilization किसमें होता है, एंजियोस्पर्म्स में होता है। एंजियोस्पर्म्स की क्या है ये करेक्टरिस्टिक है कि डबल फर्टिलाइजेशन होता है उसमें, ठीक है। तो उसमें आपका सिंगेमी भी आ जाता है और उसी में आपका ट्रिपल फ्यूजन भी आ जाता है, जिसमें आपने पढ़ा होगा पी एन, पेन पढ़ा होगा आपने, ठीक है, ये आपने पढ़ा होगा ज़रूर। तो उसके बाद में आपने पढ़ा होगा in syngamy one male gamete होता है फ्यूज विद एग, एक के साथ में एग फ्यूज करता है टू फॉर्म जायगोट। सिंगेमी में क्या होता है, एक मेल गैमीट एक एग के साथ में फ्यूज करता है, एग सेल के साथ में, और आपको जायगोट मिल जाता है। ट्रिपल फ्यूजन में क्या होता है आपका nucleus of another male gamete, nucleus होता है जो अनदर मेल गैमीट का, वो फ्यूज़ करता है विद टू पोलर न्यूक्लियाई, दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ में फ्यूज करता है ऑफ सेंट्रल सेल। आपने देखा होगा जो सेंट्रल सेल होती है, आपने देखा, एक मिनट रुकिए, आपने सेंट्रल सेल के बारे में पढ़ा होगा, जैसे सेंट्रल सेल कुछ ऐसी होती है, ये तो गोल बन रहा है, लेकिन आपकी सेंट्रल सेल ऐसी कुछ होती है, ठीक है। तो उसमें आपकी ये एंटीपोडल सेल्स होती हैं ऊपर, आपने देखा होगा इसमें न्यूक्लियाई होता है अंदर, अंदर न्यूक्लियाई होता है एक एक, और यहाँ पे दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, आपने देखा होगा, है ना। और उसके बाद में आपके तीन नीचे और होते हैं, ये क्या होते हैं, सिनर्जिड सेल्स बोलते हैं इनको। तो ये जो है आपकी, मैं कलर चेंज करके बताती हूँ आपको, आ, ये वाला ले ले रही हूँ। ये जो है आपकी, ये क्या है आपकी, ये पूरी जो सेल है आपकी, ये वाली, ये वाली, ये वाली, ये सेल आपकी क्या है, सेंट्रल सेल है, ठीक है। तो इसके साथ में आपका जो एक मेल होता है, nucleus of another male gamete, वो फ्यूज़ करता है दो पोलर न्यूक्लिया के साथ में। ये आपकी पोलर न्यूक्लियाई हैं, इनको हम पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं, ठीक है। इनके साथ में फ्यूज़ करता है और आपको किसके साथ में, polar nuclei of central cell, central cell की तो है ये पोलर न्यूक्लियाई, और फॉर्म करता है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। तो मैंने आपको बताया पेन, पेन के बारे में मैंने अभी आपको बताया। तो पेन की फुल फॉर्म क्या होती है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस को बनाता है, जो हमारा थ्री एन टाइप का होता है, याद रखना है आपको, ठीक है।
उसके बाद में फिर आपका एंड सेंट्रल सेल ट्रांसफॉर्म हो जाती है इनटू प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल। तो जो हमारी सेंट्रल सेल होती है, इसको ये ब्लू वाले से बनाया मैंने कलर, इसको सेंट्रल सेल बोलते हैं, ठीक है। सी सी से लिख दिया मैंने। सेंट्रल सेल क्या है, किसमें बदल जाती है, प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल में बदल जाती है, ठीक है, ठीक है, बदल जाती है। उसके बाद में एम्ब्रियो सैक फॉर्म होता है फ्रॉम फंक्शनल मेगास्पोर में, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या सा हो जाएगा, सिंगेमी और ट्रिपल फ्यूजन दोनों ही आपके इसमें प्रोसेस में आ जाते हैं, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टू, कह रहे हैं आपसे कि which of the following is the same as autogamy at the genetic level, ठीक है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सी चीज़ है जो सेम होती है ऑटोगेमी के जेनेटिक लेवल पे। तो आपको पता है जेनेटिक लेवल पे जो सेम होती है वो जीनोगेमी होती है, ठीक है। बाकी जो इसको हम क्या बोल देते हैं, जो जीनोगेमी है आपकी, जीनोगेमी सॉरी, ये आपकी होती है ऑटोगेमी के बिल्कुल सिमिलर जेनेटिक लेवल पे। ये जेनेटिक लेवल पे जो जीनोगेमी होती है जेनेटिक लेवल पे डिफरेंट होती है, ठीक है। ये जेनेटिक लेवल पे बेटा डिफरेंट होती है, डिफरेंट होती है। तो इसको हम क्रॉस पॉलिनेशन भी बोलते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन नेशन, ठीक है। आपको एक चीज़ याद रखनी है हमेशा कि आपका जो डबल फर्टिलाइजेशन होता है वो सिर्फ और सिर्फ एंजियोस्पर्म्स की ही कैरेक्टरिस्टिक है, याद रखना है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी मैंने जो आपको सेल बताई थी उसको भी आपको याद रखना है कि जो सेल है यहाँ पे एंटीपोडल सेल होते हैं, यहाँ पे सिनर्जिड सेल होते हैं तीन, यहाँ पे दो न्यूक्लियाई होते हैं पोलर न्यूक्लियाई, और इसको हम सेंट्रल सेल बोलते हैं। तो ये कितना होता है, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियाई, ये भी आपको याद रखना है, सेवन सेल्ड एट न्यूक्लियाई होता है इसमें पाया जाता है, ठीक है। न्यूक्लियाई कैसे कि ये तीन न्यूक्लियाई ऊपर हो गए, फिर तीन न्यूक्लियाई नीचे हो गए, छः हो गए, और दो पोलर न्यूक्लियाई कितने हो गए, आठ हो गए पोलर न्यूक्लियर न्यूक्लियस। और सेल कितनी होती है, सेल सात होती हैं आपकी। देखो एक दो तीन, ऊपर वाली तीन सेल, नीचे वाली तीन सेल और एक सेंट्रल सेल, उसको मिला के सात सेल हो जाती हैं। तो आपको ये चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। हाँ, तो इसका आंसर हो गया सेकंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in angiosperms the male gametophyte normally contains. Angiosperm में जो मेल गैमेटोफाइट होता है वो नॉर्मली क्या कंटेन करता है, तो नॉर्मली वो वन वेजिटेटिव सेल और वन जनरेटिव सेल को कंटेन करता है, ठीक है। तो आपको याद रखना है, वेजिटेटिव सेल होती है बेटा वो थोड़ी लार्ज होती है और जनरेटिव सेल होती है वो थोड़ी स्मॉल होती है, ठीक है, याद रखना है आपको। फिर देखिए ये पॉलन ग्रेन वाले उसमें है, पॉलन ग्रेन जब पढ़ते हैं हम कि पॉलन ग्रेन कितने होते हैं, तो ट्वेंटी फाइव माइक्रो मीटर के इतने साइज़ होता है इनका, और डिफरेंट टाइप के होते हैं। स्पोरोपोलेनिन पाया जाता है जिन्हें प्रिजर्व किया जा सकता है लंबे समय तक स्पोरोपोलेनिन की वजह से, और स्पोरोपोलेनिन को हम किसी भी एंजाइम से या फिर किसी, किसी भी एसिड से हम डिग्रेड नहीं कर सकते, मतलब तोड़ नहीं सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर कह रहे हैं आपसे, post fertilization megasporangium is equivalent to which of the following. जो पोस्ट फर्टिलाइजेशन होता है मेगास्पोरेंजियम का वो किसके इक्वल होता है वो आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी ऑप्शन हो जाएगा, सीड के बराबर होता है वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका five, which of the following is not a characteristic of क्लिस्टोगैमी। क्लिस्टोगैमी का कौन सा कैरेक्टरिस्टिक नहीं है वो आपको बताना है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। जो प्रोजनीज होती हैं have a very high level of genetic variability. तो जो प्रोजनीज होती हैं मतलब उनके बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा उनमें जेनेटिक वेरिएबिलिटी नहीं मिलती है, जेनेटिक डिफरेंस नहीं होता है। तो ये क्लिस्टोगैमी के लिए गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स कह रहे हैं आपसे कि फंक्शनल जो मेगास्पोर होते हैं अंडरगोज होते हैं the following division to produce an embryo sac. तो फंक्शनल मेगास्पोर है वो अंडरगोज होता है और डिवीजन ऑफ प्रोसेस को उसको क्या बोलते हैं, किसमें कौन से डिवीजन में जाता है वो। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सिक्स का क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, ठीक है, माइटोसिस, डी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका, डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आपका सेवन बोल रहे हैं which of the following flowers can produce seed even without a pollinator. तो इनमें से कौन सा फ्लावर है जो बिना पॉलिनेटर के सीड प्रोड्यूस करता है, आपको वो बताना है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑक्सैलिस, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। वाटर लिली और वाटर हयासिंथ जो भी होते हैं ये वाटर से पॉलिनेट नहीं होते हैं, ठीक है, ये विंड से पॉलिनेट होते हैं। तो आपको याद रखना है कि अगर आपसे पूछ ले क्वेश्चन कि वाटर जो वाटर पॉलिनेशन होता है उसमें ऑप्शन दे दे कि वाटर लिली भी हो वाटर हयासिंथ भी है, तो आप प्लीज़ उसको ध्यान रखना कि वाटर से उसका पॉलिनेशन नहीं होता है, ठीक है। थोड़ा सा कुछ जानना चाहते हो इसके बारे में तो जान लो। ऑक्सैलिस जो होते हैं प्लांट प्रोड्यूस बोथ क्लिस्टोगेमस और आपका जो क्लोज फ्लावर होते हैं cleistogamous as well as chasmogamous, मतलब जो ओपन फ्लावर होते हैं दोनों ही इनके अंदर आते हैं, ठीक है। फिर एज क्लिस्टोगेमस जो होता है flowers are closed self pollination होता है उसमें, क्लोज सेल्फ पॉलिनेशन, ठीक है, occurs within the flower that ensures pollination and do not need any pollinator. उनको किसी भी पॉलिनेटर की जरूरत नहीं होती है क्योंकि वो सेम प्लांट में हो रहे होते हैं, इसलिए। जैसे flower of water lily, flower of hyacinth जो होता है वाटर हयासिंथ जिसको हम इकॉर्निया भी बोलते हैं, then आपका यक्का हो गया, yucca and moth, and open जो होते हैं they need pollinating agents, उनको नीड होती है पॉलिनेटिंग एजेंट्स की फॉर पॉलिनेशन के लिए। तो एजेंट्स क्या होते हैं आपके, बी सबसे अच्छी एजेंट होती है जिसे हम मधुमक्खी बोलते हैं, जो हमारे पॉलिनेशन में सबसे ज़्यादा हेल्प कर रही होती है, ठीक है, विंड पॉलिनेशन में। और ये आपकी बायोटिक अबायोटिक फैक्टर में आते हैं, तो ये आती है आपकी बायोटिक फैक्टर में, बायोटिक जो पॉलिनेशन होता है उसमें। अबायोटिक में आपकी जो आती हैं, अबायोटिक में जो आती हैं आपकी पॉलिनेटर होते हैं वो होते हैं आपके वाटर, सॉरी एनिमल, एनिमल कहलाते हैं, ठीक है। तो ये वाटर होता है, वाटर और विंड, ये आपके क्या होते हैं, एजेंट्स होते हैं जो आपके बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स में आते हैं, ठीक है। तो ये दो टाइप के आपके वो होते हैं, प्लांट यूज़ करते हैं पॉलिनेशन के लिए, एक एनिमल और एक को विंड और वाटर को। तो यहाँ पे एनिमल भी लिख सकते हो आप, एनिमल, एनिमल आपकी बायोटिक हो गए और आपके जो वाटर और विंड है वो आपकी अबायोटिक हो गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट है आपका, कह रहे हैं which of the following substance can not be degraded by any enzyme. आपको बताया मैंने अभी अभी आपको जब फर्स्ट क्वेश्चन कराया था तब मैंने आपको बता दिया था सेकंड क्वेश्चन I think कि इनमें से कौन सी चीज़ है जो कोई भी चीज़ जैसे एंजाइम या फिर एसिड वगैरह कोई भी डिग्रेड नहीं कर सकता उसको। तो आप इसका आंसर मुझे बताना, आपका आंसर क्या होगा। एट का आपके ऊपर छोड़ रही हूँ मैं, एट का जो भी आंसर हो एक्स वाई जी आप उसका आंसर करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नाइन कह रहे हैं आपने, जो पॉलन ट्यूब होती है एंटर एम्ब्रियो सैक थ्रू, किसके थ्रू एंटर करती है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, सिनर्जिड्स के थ्रू एंटर करती है पॉलन ट्यूब हमारी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेन कह रहे हैं आपसे कि जो डबल फर्टिलाइजेशन होता है is usually present in, किस में प्रेजेंट होता है डबल फर्टिलाइजेशन, तो जो डबल फर्टिलाइजेशन होता है वो प्रेजेंट होता है हमारा एंजियोस्पर्म्स में, आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। मैंने फर्स्ट क्वेश्चन कराया था तभी आपको मैंने बता दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, main function of triple fusion is to produce, main function क्या होता है ट्रिपल फ्यूजन का, किसको प्रोड्यूस करना होता है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा एंडोस्पर्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व, कह रहे हैं आपसे, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा कर ले रही हूँ इसको जिससे कि आपको अच्छे से दिखे। तो the male gametes from pollen tube are released into, तो male gametes from pollen tube are release into, किसमें रिलीज होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, सिनर्जिड, ठीक है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। कैसे होगा, जो मेल गैमीट होता है पॉलन ट्यूब से रिलीज होता है इनटू सिनर्जिड से। देखो when pollen tube enter in ovule, ovule में जब एंटर करता है पॉलन ट्यूब हमारा, तो थ्रू माइक्रोपाइलर एंड से एंटर करता है, ठीक है। फिलीफॉर्म एपेटस होते हैं आपके, गाइड करते हैं इट्स एंट्री इन सिनर्जिड को। फिलीफॉर्म एपेटस क्या करते हैं, गाइड करते हैं पॉलन ट्यूब को सिनर्जिड्स में जाने के लिए। Where the male gamete that are present in pollen tube, जो मेल गैमीट है वो पॉलन ट्यूब में प्रेजेंट होता है, are release in the cytoplasm में प्रेजेंट होता है ऑफ सिनर्जिड सेल्स में। One male gamete fuse with egg, एक जो मेल गैमीट होता है वो एग के साथ में फ्यूज हो जाता है, और अनदर जो मेल गैमीट होता है वो मूव कर जाता है टुवर्ड टू पोलर न्यूक्लियाई। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं इसी को, ठीक है, जिसको हम पी एन पी भी बोलते हैं, पी ई एन पेन भी बोलते हैं इसी को। प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस मतलब इसी के नाम से जाना जाता है, इसी को हम ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। तो जब वो मूव कर रहा होता है, एक जो मेल गैमीट होता है वो एक्स सेल के साथ में फ्यूज कर जाता है, ठीक है, और जो दूसरा मेल गैमीट होता है वो हमारा जो दो पोलर न्यूक्लियाई थे मैंने आपको बताए थे, बीच में पोलर न्यूक्लियाई होते हैं दो, वो हमारे उसके साथ में जब फ्यूज़ करता है दूसरा मेल गैमीट, तो इसी को हम ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं of the central cell and fuse with them, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो एपोमिक्सिस होती है is a characteristic of, apomixis किसका करेक्टरिस्टिक है वो आपको बताना है। तो थर्टीन का जो ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, बोथ ए एंड बी, मतलब एस्टेरेसी फैमिली में भी आपकी एपोमिक्सिस होती है और आपकी ग्रासेस फैमिली में भी एपोमिक्सिस होती है। एपोमिक्सिस में बेटा विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड बनता है, ठीक है, सीड का फॉर्मेशन होता है और जो मिमिक करती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को मिमिक कैसे करती है, क्योंकि आपको पता है अल्टीमेटली जो सीड मिलता है हमारा वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही मिलता है, इसलिए वो मिमिक करती है हमारी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, प्लीज़ ध्यान से इसको देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 14, कह रहे हैं आपसे कि the persistent nucleus होता है present in the seed is called. तो परसिस्टेंट न्यूक्लियस जो होता है वो प्रेजेंट होता है हमारा किसमें प्रेजेंट होता है वो आपसे बता रहा है, पूछ रहा है आपसे, तो वो पेरिस्पर्म, उसको परसिस्टेंट को ही हम पेरिस्पर्म भी बोलते हैं, ठीक है। इसका जो एग्जाम्पल हो जाएगा परसिस्टेंट न्यूक्लियस वो होता है ब्लैक पेपर, जो काली मिर्च होती है ना बेटा, ब्लैक पेपर, ठीक है, उसमें प्रेजेंट होता है ये ब्लैक पेपर, ठीक है। ये आपका एग्जाम्पल हो जाएगा परसिस्टेंट न्यूक्लियस का। ये सारे एनसीईआरटी के एग्जाम्पल हैं, एनसीईआरटी से बाहर मैं कुछ भी नहीं पढ़ाऊंगी आपको, सिर्फ NCERT point two point NCERT होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 15, कह रहे हैं आपसे जो कोकोनट वाटर होता है इन कोकोनट प्रेजेंट, तो कोकोनट वाटर में जो कोकोनट में प्रेजेंट होता है कोकोनट वाटर, वो क्या रिप्रेजेंट करता है, तो आपको पता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, सभी को पता होगा, वो आपका न्यूक्लियर क्या होता है, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन देख लीजिए, coconut has both nuclear and cellular endosperm. Coconut के पास में न्यूक्लियर भी होता है और सेलुलर एंडोस्पर्म भी होता है। न्यूक्लियर एंडोस्पर्म जो होता है फॉर्म करता है by free nuclear division of primary endosperm nucleus. तो हमारा जो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म होता है वो किसे फॉर्म कर रहा होता है, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन को, किसकी हेल्प से, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस की हेल्प से, which later on undergoes cytokinesis. उसमें फिर क्या होता है, लेटर ऑन साइटोकाइनेसिस हो जाती है to form multi cellular nucleo multi cellular endosperm at maturity. तो जब मैच्योरिटी आती है तो हमारा मल्टी सेलुलर एंडोस्पर्म इसमें फॉर्म हो जाता है, किस प्रोसेस के द्वारा, साइटोकाइनेसिस काइनेसिस द्वारा, ठीक है, आपने पढ़ी होगी साइटोकाइनेसिस। फिर उसके बाद में सेलुलर जो एंडोस्पर्म होता है फॉर्म करता है when each division of primary endosperm nucleus is formed by cytokinesis. तो जो हमारा सेलुलर एंडोस्पर्म होता है वो फॉर्म होता है किसके द्वारा, आ, जब ईच जो हमारी डिवीजन होते हैं प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस में, किसकी हेल्प से, साइटोकाइनेसिस की हेल्प से। In this type endosperm remains cellular from the beginning. तो इन this type में क्या होता है, जो एंडोस्पर्म होता है वो रिमेन सेलुलर हो जाता है बिगनिंग से ही, स्टार्टिंग से ही, और the white colonel होता है इस सेलुलर एंडोस्पर्म होता है, while the coconut water is nuclear endosperm. तो जो हमारा सेलुलर पार्ट होता है सेलुलर एंडोस्पर्म वो कर्नल में बन जाता है, वाइट कर्नल के फॉर्म में बन जाता है, और जो कोकोनट वाटर होता है वो हमारा न्यूक्लियर एंडोस्पर्म बन जाता है, जिसको हम सीनोसिटिक एंडोस्पर्म भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसको हम सीनोसिटिक एंडोस्पर्म भी बोलते हैं बेटा, याद रखना, कैसे भी पूछा जा सकता है आपसे, क्योंकि ये सारे टर्म जो हैं आपके, वर्ड्स हैं जो आपके, वो एनसीईआरटी हैं।
ठीक है, सिनोटिक एंडोस्पर्म भी बोलते हैं, एंडोस्पर्म। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट है ये चूज़ the incorrect pair, आपको चूज़ करना है इनकरेक्ट पेयर को। तो ऑप्शन देखिए आप, पॉलन ग्रेन हो जाएगा या फिर आपका मेल गैमीट होता है पॉलन ग्रेन, या फिर ओवरी मेगास्पोरेंजियम होता है, या फिर आपका एम्ब्रियो सेक फीमेल गैमेटोफाइट होता है। आपको ये ऑप्शन बताने हैं। तो सिक्सटीन क्वेश्चन का आपका ऑप्शन हो जाएगा बी। ओवरी होती है उसको हम मेगास्पोरेंजियम बोलते हैं, और जो हमारे पॉलन ग्रेन होते हैं उनको हम क्या बोल देते हैं, उनको हम माइक्रोस्पोरेंजियम बोलते हैं। ठीक है, तो आपका ये क्वेश्चन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, आ, कुछ जाना चाहते हो इन फ्लावर में क्या होता है, जो पोलन ग्रेन होते हैं इज़ मेल गैमेटोफाइट। ठीक है, दैट बियर्स मेल गैमीट्स, जो क्या करते हैं, बियर करते हैं मेल गैमीट्स को। उसके बाद में जो ओव्यूल होते हैं इज़ मेगास्पोरेंजियम होता है, ओव्यूल आपका इन विच मेगास्पोर्स फॉर्म होते हैं, उसके अंदर मेगास्पोर फॉर्म होते हैं। एम्ब्रियो सेक जो होता है इस फीमेल गैमेटोफाइट होता है। तो याद रखना है, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि एम्ब्रियो सेक का दूसरा नाम या फिर फीमेल गैमेटोफाइट का दूसरा नाम ऐसे पूछा जाता है। ठीक है, तो एम्ब्रियो, एम्ब्रियो सेक जो होता है हमारा, उसी को हम क्या बोल देते हैं, फीमेल गैमेटोफाइट। ये मैं शॉर्ट में लिख दे रही हूँ, ठीक है, फीमेल गैमेटोफाइट। और उल्टा भी पूछ सकते हैं कि फीमेल गैमेटोफाइट का जो रियल नेम होता है, मतलब और नेम होता है, दूसरा नेम होता है, वो क्या होता है, तो होता है एम्ब्रियो सेक। ठीक है, दैट बियर्स फीमेल गैमेट, जो बियर करता है फीमेल गैमेट्स को। ठीक है, तो फिर माइक्रोस्पोरेंजियम जो होता है बियर करता है माइक्रोस्पोर्स को। When anther mature होते हैं एंड डिहाइड्रेट्स होते हैं, microspores develop into pollen grains and now microsporangium is called pollen sac. तो माइक्रोस्पोरेंजियम को हम पॉलन सेक बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवनटीन। सेवनटीन कह रहा है आपसे विच फ्लावर्स आर लार्ज होते हैं, कौन से फ्लावर लार्ज होते हैं, कलरफुल होते हैं और फ्रेगनेंट होते हैं और रिच इन नेक्टर होते हैं। तो वो फ्लावर आपके लार्ज होंगे, कलरफुल होंगे और फ्रेगनेंट होंगे और रिच इन नेक्टर होंगे। कौन से फ्लावर होते हैं, वो होते हैं आपके majority of insect pollinated animal, जो एनिमल के द्वारा पॉलिनेटेड होंगे वो फ्लावर आपके लार्ज होंगे, कलरफुल होंगे, फ्रेगनेंट होगी उनमें और उनमें नेक्टर भी पाया जाएगा। ठीक है, जो एनिमल्स के द्वारा पॉलिनेशन होता है वो फ्लावर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एटीन आपसे कह रहे हैं कि विच फ्लावर जो फ्लोरल पार्ट होता है फॉर्म पेरिकार्प, इनमें से फ्लावर का कौन सा फ्लोरल पार्ट होता है जो पेरिकार्प का फॉर्म बनाता है। तो पेरिकार्प को जो फॉर्म बनाता है उसको हम बोल देते हैं क्या, ओवरी वॉल। आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नाइनटीन, यही आपके दो क्वेश्चन रह गए हैं। कह रहे हैं आपसे जो डाइकॉट एम्ब्रियो होता है कंसिस्ट ऑफ, क्या कंसिस्ट करता है हमारा डाइक्रो डाइकॉट एम्ब्रियो। तो डाइकॉट एम्ब्रियो जो कंसिस्ट करता है वो हमारा करता है आप थोड़ा याद करने की कोशिश करो कि जो डाइकोट एम्ब्रियो होता है हमारा वो क्या कंसिस्ट करता है। तो डाइकोट एम्ब्रियो हमारा रेडिकल, प्लूम्यूल और एपिकोटाइल, हाइपोकोटाइल और कोटिलेडन्स, ठीक है। तो कोटिलेडन्स तो आपको पता है, कोटिलेडन्स तो होंगे ही होंगे डाइकोट्स में, क्योंकि आपको पता है दो कोटिलेडन होते हैं हमारे डाइकोट के पास में, तो उसके पास में कोटिलेडन तो होने ही होने हैं, ठीक है। तो रेडिकल हो गया, प्लूम्यूल हो गया, आपने पढ़ा होगा रेडिकल और रूट होती हैं वहाँ पे प्रेजेंट होता है, प्लूम्यूल आपका प्रेजेंट होता है, एपिकोटाइल प्रेजेंट होता है और हाइपोकोटाइल प्रेजेंट होता है। ये सारी आपकी स्ट्रक्चर्स होते हैं जो प्रेजेंट होते हैं एक डाइकॉट सीड में भी आप देख सकते हो इसको, ठीक है। और यहाँ पे एम्ब्रियो दे रखा है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है which type of pollen grains are found in insect pollinated flowers. तो इनमें से बताना है कौन से टाइप के पॉलन ग्रेन प्रेजेंट होते हैं जब इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर होते हैं उनमें। तो उनमें जो आपके पॉलन, पॉलन ग्रेन होंगे वो क्या होंगे, लाइट होंगे। सबसे पहले लाइट होने चाहिए और स्टिकी होने चाहिए, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, वो लाइट होने चाहिए और स्टिकी होना चाहिए, क्योंकि जब हम इंसेक्ट से करेंगे तो इंसेक्ट क्या है, अच्छे से वियर कर पाए उन्हें। वियर का मतलब होता है अच्छे से अपने शरीर पर रख पाए, तभी तो पहुंचाएगा दूसरे फ्लावर तक। तो वो हल्के होने चाहिए और स्टिकी इसलिए होना चाहिए क्योंकि वो जो पॉलन ग्रेन है वो चिपक जाए उसकी बॉडी से, चिपकेंगे तभी वो दूसरे फ्लावर पर जाएँगे, फिर वो अपने आप को थोड़ा मोड़ा हिलाएँगे इधर उधर, तब वो वहाँ पे गिर सकते हैं और तभी आपका जो फर्दर प्रोसेस होगी, फर्टिलाइजेशन होगा, वो सारी प्रोसेस तभी होगी जब स्टिग्मा से एंथर मिलेगा और फिर नीचे जाएगा वो, फिर ओवरी में जाने के बाद में उसमें फर्टिलाइजेशन होगा, ठीक है। तो इसीलिए हमारे लाइट और स्टिकी आपकी पॉलन ग्रेन्स होनी चाहिए, ये मैंडेटरी है आपका। Thank you so much for watching, bye, take care. आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। बाय।